यहां पर हम बिल्कुस उस औरतों के विरासती हुकुक बच्चों और बच्चियों के साथ ज्याती जिनके साथ होती है उनके लिए फिरी लीगल एड काम करते हैं बिना किसी मौबजे हम उनकी मदद करते हैं कानून में कोटों में जब तक उनको उनका जेस्टिस ना मिला हमारे पेरा लीगल्स के सेशन्स होते हैं कम्यूनिटी से हमारे पेरा लीगल्स के सेशन्स होते हैं कराची के डिफरेंट डिस्टिक्स हर इलायके से हमारे पास पेरा लीगल्स हैं जहां पर हम वकील और हमारे दूसरे आफिस के मुनसले का लोग जाके लोगों को उनकी कम्य कम्यूनिटी में आगाई सेशन देते हैं उनके क्या क्या राइट्स हैं कानून हुकूप क्या है विरासत के हुकूप क्या है बच्चे और बच्चों की ज्याती के हुकूप क्या है उनको कैसे टेकल किया जाए हर एक को हम कम्यूनिटी में जाके बताते हैं ना सिर्फ मुस्लि को भी कोई suggestion करते हैं कि यह कानून तब्दील किया जाए या इसमें बेतरी लाई जाए implementing partners जिस तरह हमार सा human rights department लाड़ पर उनके साथ हमारे program से सजेशन्स होती हैं जो इनको फोरम पर लेके जाते हैं उसके बाद जाहरी बाते हैं वो करते हैं हमारा एक सिंध लीगल एडवाइसरी कॉल सेंटर है जो के लाव डिपार्टमेंट के साथ उनकी श्राकत के साथ एक बनाव है जिसमें हम फ्री कानूनी मश्वरे प्रवाइड करते हैं 24-7 हर किसम का आप मश्वरा ले सकते हैं जहां पे हमारे इंडोल हाइड कोट के बैठे होते हैं जो के आपको 9-5 आपको इन-परसन कानूनी मश्वरा प्रवाइड करते हैं और इसके बाद अगर कोई केस आपका परसू करना चाहते हैं डिटिकेशन में तो हमारे पास वोकला हैं जो आपका जो केस है उसको कोट में लेके जाते हैं और यह सब कुछ फ्री कोने लोग साल भर में आपसे मदद लेते होंगे और कितना प्रोग्रेस रहती है अगर मैं एडवाइजरी कॉल सेंडर की बात करूं तो अभी तक हम 10,000 से जादा लोगों को कानूनी मश्वरा प्रोवाइड कर चुके हैं और जहां तक मैं उसकी बात करूं सिर्फ इन दो सा करते हैं और जिनके पास एकनॉमिक अफिनेंशल जो है वह असिस्टन्स नहीं होती है हमारे हादाल्ती निजाम तो बहुत लंबा केस को ले जाता है तो आप लोग कहां तक उसका साथ देते हैं हम उसका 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 साथ देते हैं जब तक उनको जस्टिस प्रोवाइड नह करते हैं